कि दोस्तों इस टॉक्टी फॉर यो और आज अब देख रहे हो एक अनदर वीडियो तो आज का वीडियो थोड़ा सा अलग है एक्शली अभी मैं लास्ट राइड पे गया था शीडी मुंबाई से शीडी तो बीच में थोड़ा सा एक इंसीडन्ट हो गया था तो वही आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ आज इसे हो गया था कि मैं गाड़ी चला रहा था एक पैच आ गया तो पैच में मैं थुड़ा सा हंड्रेट क्रोस कर लिया तो अच्छानक सामने जो है डंपर सिक्स वीलर जो था वो और दो लेन का ही रस्ता था तो मैं फर्स लेन से चला मतलब सबस्क्राइब कर अब लीज़िए चला रहा था और ऑडंपर राइट साइट से चला रहा था तो अच्छानक मतलब जो पैच था और से सीधा जो है ब्रीच का ब्रीच आरहा था तो ओ जो ट्रक वाला है उसको शायट लेफ्ट जाना था ब्रीच के नीचे तो भाई позzenia अब तो उस टेम कुछ समझानी अच्छानक आ गया और 100 के उपर था मैं तो अच्छानक सामने अब ऐसा था कि ये वीडियो जो है मैं मतलब जस्ट ये होने से पहले मैंने कैमेरा जस्ट दो मिनिट पहले मैंने चालू कर दिया था तो वीडियो जो है ये रैकॉर्ड हो गया है तो अब भी आपको मैं दिखाता हूँ कि क्या एक्छुली में हुआ है ये जो वीडियो है उसमें आपको प्रॉपरली समझेगा नी क्या हुआ बट कैमेरा से जो मैं कैमेरा में जो देख रहा है और मैंने जो मतलब experience कि उसमें बहुत फरक है अगर आपको मतलब कैमेरा में जो ह अगर की सामने जो राइट-hand साइड से और डायरेक्ली ये साड आ गया और उसमें थोड़ा बट मेला भी गलती है कि मेरा को पैच मिला तो मैंने थोड़ा जादा रेस दे दिया तो हंडेट क्रॉस हो गया था बाइक तो अच्छानक सामने आ गया तो अराउंड फाइंड़ 10-800 ने के अंदर जस्ट जस्ट सेक็ंद में हो गया समझारी सो मतलब क्लोस को अगया तह ता बज गया कुछ मतलब उपरवाला था तो कुछ प्रॉबलम नहीं हुआ, कुछ ऐसा अनोनी नहीं हुआ, सेफली मैं बज गया, साइड से मैं मतलब रोड से जो है मैंने, मतलब उतार दिया गाड़ी, बट जो हंड्रिट का स्पीड पर मैं था, उस में से, उस से, उस स्पीड से मैं जब 30 तक घंड刃, अनकंट्रोल हुगेती मतलब ऑल्मोस्स्त मेरे गाड़ी कंट्रोल में नहीं, तो ऐसा था कि मैंने, जब ओण रोड़ था, मतलब जो घ्रक है उसमे लेफ्ट मारा तो मैंने गाड़ी गाड़ी जो है मैंने अर्जंटली ब्रेक मार दिया आगे का ब्रेक नहीं मारा पीछे का मारा बट जो गाड़ी स्केट होके जा रही थी ना तो ऐसे गाड़ी सीधा जा रही थी तो गाड़ी अच्छाना बोलते ना पीछे का टायरा इसे हिलना चालो हो गया पुरा गाड़ी कि मेरे से कंट्रोल नहीं हो रही थी कंट्रोल के बाहर हो गए थी मैं सोचा बस अभी ए टंपर के अंदर बहुत कंट्रोल के बाहर हो गया था गाड़ी बहुत मैं सोचा नहीं था कि मेरे से इतना कंट्रोल होगा गाड़ी बट मैं बच्छा पीछे का टाय स्केट ऐसे हो के प पूरा वीडियो दिखाता हूँ उसके बाद स्लो मोशन भी करके दिखाता हूँ कि स्लो मोशन में बताता हूँ कि क्या हुआ था एक्जेक्ट तो आपको थोड़ा सा समझ में आएगा तो दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा आप कोई भी राइड पे जा रहे हो किदर लॉंग दूर पे जा रहे है तो प्लीज सेफटी गियर कंपल्सरी पहन के जाना क्योंकि वह आपका बहुत एक प्लस पॉइंट भी है और आपका लाइफ सेवर है आपको लगता है कि हेलमेट कुछ मतलब वेट हो जाता है इसा कुछ निया है थोड़ा सा दिक्कत होता है बट प्लीज पहनना चालो करो हेलमेट विल तो अगर आपको वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ऐसी वीडियो आगे आती रहेगी तब तक के लिए बाइ स्टेटू